मैं चेयरमैन बना तो उनकी जितनी फाइलें हैं पुरानी, सबको एक बार री इन्वेस्टिगेट करके उनको सबको करके उनको उनको उसको कहीं उनके कारनामों की सज़ा उनको ज़रूर दी जाएगी।
जनता आप पर भी क्यों विश्वास करे, क्या एक वजह जो आप जो वादे कर रहे हैं उन्हें पूरा करें?
एंबुलेंस की व्यवस्था नहीं है। मेरी कोशिश होगी कि एक फ्री ऑफ कॉस्ट नगर पालिका की तरफ से एक एंबुलेंस, एक या दो एंबुलेंस रहे कि कहीं भी कोई एक टोल फ्री नंबर हो कि जिससे उसको दिक्कत हो तो वो फ़ोन करे और उसको कहीं बड़े अस्पताल तक उससे पहुंचाया जा सके।
नमस्कार, इस वक्त रात के 11 बज रहे हैं और हम उत्तर प्रदेश के बहेड़ी नगर पालिका में हैं। यहाँ पर एक चुनावी जनसभा हुई है। यूपी के तमाम शहर और कस्बों में इसी तरीके की रात में जो है जनसभाएं सज रही हैं, देखने को मिल रही हैं, महफिलें सज रही हैं। ऐसी एक सभा यहाँ बहेड़ी में हुई है और एक बेहद जज्बाती स्पीच हमें देखने को मिली है। ये शाहगढ़ इलाका है। शाहगढ़ में पिछली बार नगर पालिका के जो चेयरमैन हैं नसीम अहमद, जब वो जीत कर आए थे तो यहाँ के जो एक कैंडिडेट के तौर पर जो सामने आ रहे हैं अनीस रजा साहब, उन्होंने अपनी स्पीच में कहा था कि हमने बड़ी ही गर्मजोशी के साथ उनका स्वागत किया था, लेकिन इस बार हालात बदले हुए हैं और वही अनीस रजा चुनाव मैदान में उतर रहे हैं। अनीस जी हमारे साथ हैं, आपका स्वागत है। अनीस जी, क्या बदल गया ऐसा पाँच साल में कि जो है आप नई नसीम साहब पर विश्वास किए थे और पाँच साल के बाद आप उन्हीं जो मौजूदा प्रत्याशी हैं उनके खिलाफ मैदान में खड़े हुए?
बहुत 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 शुक्रिया आपका, आपने अपना कीमती वक्त हम लोगों को दिया, बीच में आए, हमारे हमारी बात हमारी आवाम तक पहुंचाने का काम किया। देखिए, यहाँ पे जो पिछले चेयरमैन थे 2017 से पहले, उन्होंने नगर क्षेत्र में कोई काम नहीं किया। वो तो एक दुकान की तरह नगर पालिका को समझते थे, गए और कहते थे कि दस हज़ार की गड्डी जेब में शाम को पड़ जाती है। तो उसी का नतीजा था कि हम लोगों को लगा कि एक ये क्योंकि लखनऊ में रहते थे और वन विभाग में नौकरी करते थे, जब नौकरी करता है तो हम ये समझते हैं जिस वक्त आदमी नौकरी में जाता है, वो चाहे किसी विभाग में हो, तो वो हर तरह से पाक साफ होता है। उसका करेक्टर सर्टिफिकेट भी मांगा जाता है, उसकी शैक्षिक योग्यता भी चेक की जाती है और तमाम चीज़ें उसमें जो है खूबियाँ देख के ही उसको नौकरी मिलती है। यह अलग बात है नौकरी लगने के बाद वो इंसान कितना भ्रष्ट हो जाए, कितना अच्छा रहे, ये उसके अपने ज़मीर के ऊपर डिपेंड करता है। तो हमने सोचा था ये पढ़े लिखे आदमी हैं, लखनऊ से आए हैं और वी आर एस लेके आए हैं, तो इन्हें अपने शहर के, क्योंकि यहीं बहेड़ी के रहने वाले हैं, तो इन्हें अपनी कौम का दर्द होगा, अपनी बस्ती के लिए कुछ, अपने शहर के लिए कुछ नया, कुछ एक नया विज़न लेके आए होंगे। और उन्होंने तमाम वायदे मुआहदे किए थे, उन सबको हमने भरोसा करते हुए उनको हमने चुनाव लड़ाया। बड़ी गर्मजोशी के साथ हमारे पूरे शहर के लोगों ने बड़ी तादाद में उनको वोट दिया था।
लेकिन जैसे जैसे चुनाव जीतने के बाद उनके वायदों के पूरा करने का वक्त आया तो उनमें से कोई वादा उन्होंने पूरा नहीं किया। उन्होंने कहा हम मोहल्ला क्लिनिक बनाएंगे, उन्होंने कहा हम यहाँ पे जो, क्योंकि मुस्लिम बहुल कस्बा है, तो उन्होंने कहा जो जितनी भी दरगाहें हैं, जो जितने बुजुर्ग हैं, उन सब के नाम से हम यहाँ पे बड़े बड़े दरबार बन, गेट बनाएंगे। जो आपने देखे होंगे शहरों में तमाम जो बड़ी हस्तियाँ होती हैं उनके नाम से, हिंदुओं में भी और मुसलमान भाइयों में, सिखों में भी उनके नाम से गेट बन देखे होंगे। इसी तरह का उन्होंने यहाँ भी वादा किया था। तमाम ऐसी योजनाएं उन्होंने बताई थी कि हमें लगता था कि ये पढ़े लिखे हैं और इनके अच्छे रसूख रहे होंगे, लखनऊ में नौकरी की है इन्होंने, लेकिन उन्होंने कोई भी एक वादा पूरा नहीं किया और झूठी, जितना भी झूठ बोला जा सकता है उसकी परा झूठ की पराकाष्ठा अगर किसी ने की होगी इस नगर क्षेत्र में छोड़िए, इस विधानसभा क्षेत्र में भी जो प्रत्याशी रहे होंगे या जो अब मौजूदा हैं या तमाम रहे, कभी उन्होंने भी इस तरह की झूठ की अफवाह, झूठी बातें करने का या झूठी जनता को तसल्ली देने का काम नहीं किया जो इन, इस मौजूदा चेयरमैन ने किया था। उसी की वजह है कि आज हमने, क्योंकि लोगों के बीच हम गए थे उनके लिए वोट मांगने, तो लोग हम हमसे सवाल किए या हम हमारी जवाबदेही भी बनती थी, क्योंकि हमने उनकी बात पर भरोसा करके आगे लोगों को भरोसा दिलाया था कि इनसे हम ये काम करा लेंगे, तो वो काम नहीं हुए, तो उन्होंने हमारा भी गिरेबान पकड़ा और हमसे भी उसकी जवाबदेही मांगी। लेकिन हमारे हाथ में कोई ताकत नहीं थी, हमारे पास कोई ऐसा विकल्प नहीं था कि हम वो काम करा पाएँ। उसकी इसी यही वजह है कि मुझे खुद चुनाव में आना पड़ा। और आप आज देख सकते हैं शहर के किसी मोहल्ले में चले जाइए या किसी बिरादरी में चले जाइए, हद ये आप किसी हिंदू भाई से भी आप पूछेंगे तो वो मेरे बारे में आपको मुझसे ज़्यादा बेहतर वो बता पाएंगे कि मैं किस तरह की छवि है मेरी, या मैं लोगों के बीच में किस तरह से उनके दुख दर्द में या उनके किसी परेशानी में उनके साथ किस तरह से खड़ा होता हूँ। ये उसी के वजह है कि आज आप देख रहे हैं कि इतनी छोटा चुनाव होता है, लेकिन जैसे विधानसभा क्षेत्र में आप जाते हैं जो सभाएं होती हैं उस तरह की नगर क्षेत्र के चुनाव में, छोटे चुनाव में ये सभाएं मेरी हो रही हैं, ये उसी का परिणाम है, उसी का नतीजा है।
आपने अभी जो तकरीर की है, स्पीच दी है यहाँ पर, काफ़ी तीखे जो है हमले किए हैं चेयरमैन के ऊपर, उन पर आरोप लगाया है, कमीशन का आरोप लगाया है, उनके जो कार्यकाल में कमीशन का जो मामला चल रहा है, भ्रष्टाचार को लेकर आपने जो है बहुत सारे सवाल किए हैं और सीधे आरोप भी लगाए हैं कि उनके पाँच साल के कार्यकाल में काफ़ी भ्रष्टाचार हुआ है।
जी। जी जी। देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि नगर पालिका में एक मेन चीज़ क्या होती है, सबसे पहली होती है सफाई व्यवस्था, दूसरी होती है सड़कें या लाइट। तो आप देखें जगह जगह जर्जर तार हैं। अभी आप बिल्कुल जिस मोहल्ले में मेरी ये अभी सभा हुई है, आपके यहीं कदम भर पे आ गई कब्रिस्तान के बराबर में एक बोर्ड लगा है जिसका उन्होंने बताया कि ये रोड उन्होंने बनवाया है। किसी से पूछ लीजिए कि यहाँ पे एक भी बजरी या पत्थर या कोई चीज़ लगी हो, सिर्फ पत्थर उनके नाम का ज़रूर लगा है। तो इस तरह से ये भ्रष्टाचार नहीं है तो और क्या है।
आप काम नहीं करा रहे हैं और काम के नाम पे जो पैसा, जो फंड आता है नगर पालिका में, वो पैसा वसूल कर रहे हैं, पैसा ले रहे हैं, तो ये भ्रष्टाचार की पराकाष्ठा है। और इस तरह के उन्होंने भ्रष्टाचार, अगर उनके मैं चेयरमैन बना तो उनकी जितनी फाइलें हैं पुरानी, सबको एक बार री इन्वेस्टिगेट करके उनको सबको करके उनको उनको उसके कहीं उनके कारनामों की सज़ा उनको ज़रूर दी जाएगी।
जो मुस्लिम कम्युनिटी जहाँ पर ज़्यादा होती है और जिस तरीके से एक परसेप्शन बनाया जाता है कि अगर अ, मुस्लिम कैंडिडेट ज़्यादा होंगे तो बीजेपी के कैंडिडेट जीत जाएगा।
देखिए, मैं अपनी बात करूं तो मेरे साथ ये बीजेपी और हिंदू मुस्लिम की बात तो ये है, बीजेपी का मतलब आपका, तो मेरे साथ तो अभी आपने तमाम लोग मेरे मंच पे हिंदू भाई बैठे देखे, तो पोलराइजेशन करने की लोग, नेता लोग कोशिश करते हैं, अवाम कभी नहीं चाहती है। जो आपके पड़ोस में, अगर आप मुसलमान हैं और आपके पड़ोस में कोई हिंदू है और आप खुद में अखलाक आपका अच्छा है, तो वो हिंदू मुस्लिम वाला मामला नहीं होता है। हिंदू मुस्लिम वाला मामला पैदा करते हैं नेता लोग। तो मेरे चुनाव में तमाम मेरे हिंदू भाई मेरे साथ खड़े हैं। अभी हमने हमारे गुरजीत सिंह जी सरदार हैं, वो भी मेरे साथ हैं। तो मेरे चुनाव में, मेरे चुनाव के लिए कहीं ये प्रदर्शन नहीं बन पाएगा कि हिंदू मुस्लिम या कोई दूसरी चीज़ें, मेरे साथ ऐसा नहीं है।
बहेड़ी में पांच बड़ी समस्याएं क्या हैं? अगर आप चेयरमैन बनते हैं, आप उन पर काम करना चाहेंगे, या जो मौजूदा चेयरमैन हैं उन्होंने उनकी तरफ ध्यान नहीं दिया?
सबसे बड़ी पहली समस्या है जहाँ पे कूड़ा जो होता है, हर शहर में जो कूड़ा होता है, उस कूड़े को जो डिस्पोज किया जाता है। अभी आप यहाँ से निकलेंगे सामने बाईपास पे जाएंगे हमारे मोहल्ला शाहगढ़ के सामने से, तो यहाँ पूरा कूड़े का टम्बार, कूड़े का ढेर लगा दिया है। इस कूड़े को डिस्पोज करने का जो एक तरीका होता है, उस तरीके के हिसाब से कि बस्ती से अगर हमारे जो, जो बहुत सारी मशीनें वशीनें आ गई हैं करने का काम है, अगर वो बहुत बड़ा जब बजट का काम है, हो सकता है उसमें देरी हो, लेकिन इस, इस कूड़े को हम शहर से दूर कहीं जो हमारे नगर पालिका की जगहें हैं वहाँ तो कम से कम उसको डलवाया जा सकता है, जिससे बीमारी ना हो। तो सबसे पहला काम ये होगा कि जो कूड़े के जो ढेर शहर में लग रहे हैं, इनको मैं शहर से बाहर करने का काम करूँगा। दूसरी बात, हमारे सड़कों का जो यहाँ पे जो दुर्दशा है, बहुत बुरा हाल है। आप चले जाइए हमारे, हमारे इसी शाहगढ़ में देख लीजिए, अब अब्बास नगर चले जाइए, आप नहसिया पे चले जाइए, शेखुपुर में चले जाइए, वहाँ आपके बिना पैर सने आपके कपड़े सन जाएंगे, इस तरह से जो है गंदे हो जाएंगे कि वो नली, न, सब नालियाँ टूटी हुई हैं, सड़कों पर पानी बह रहा है। इस सड़कों की जो परेशानियाँ हैं वो सड़कों की परेशानियाँ दूर होंगी। तीसरी बात, बिजली की जो सबसे बड़ी दिक्कत है, बिजली की जो लाइट है, क्योंकि अभी तो सर्दियाँ आ गई, जब गर्मियों में बिजली का लोड, पंखे चलते हैं, एसी चलते हैं, कूलर चलते हैं, तो बिजली का लोड ज़्यादा होता है। उस समय ये समझ लीजिए कि बिजली विभाग वाले इतना परेशान रहते हैं कि यहाँ का फ्यूज़ उड़ गया कि वहाँ का उड़ गया, क्योंकि सारी तार पुरानी और ख़राब जर्जर हालत में है, वो तार व्यवस्था ठीक होनी चाहिए। चौथी समस्या यहाँ पे पढ़ाई को, एजुकेशन को लेके है। तो कोई भी अभी तक नगर पालिका अगर चाहे तो कितनी नगर हमारे जो पढ़ाई का जो एजुकेशन का जो हमारा सिस्टम है उसको भी ठीक दुरुस्त किया जा सकता है। उसमें मेरा प्रयास रहेगा कि एजुकेशन का जो हमारे गरीब लड़कियां हैं, जो लड़के हैं जो पढ़ना चाहते हैं, उनके पास पढ़ने का इंतजाम, उनके पास पैसे की व्यवस्था नहीं है, उसकी व्यवस्था की जाएगी। तीसरी बात, यहाँ सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि यहाँ कोई बड़ा अच्छा अस्पताल नहीं है।
तो गरीब आदमी है, अगर उसको रात में कोई किसी तरह की दिक्कत होती है तो उसके पास पैसा नहीं है कि वो वहाँ कैसे जाए। तो एक ना तो यहाँ पे नगर पालिका, यहाँ नगर पालिका की तरफ से एम्बुलेंस की व्यवस्था नहीं है। मेरी कोशिश होगी कि एक फ्री ऑफ कॉस्ट नगर पालिका की तरफ से एक एम्बुलेंस, एक या दो एम्बुलेंस रहें कि कहीं भी कोई एक टोल फ्री नंबर हो कि जिससे उसको दिक्कत हो तो वो फ़ोन करे और उसको कहीं बड़े अस्पताल तक उसे पहुँचाया जा सके। एक चीज़ और इस शहर में बता दूँ, जाम की सबसे बड़ी समस्या है टुक-टुक की। तो टुक-टुक के यहाँ पे काफ़ी जगहें हैं नगर पालिका की कि उनके लिए स्टैंड नहीं है, उनका स्टैंड बना दिया जाए। दूसरा, गरीब आदमी है रिक्शा वाले जो रिक्शा से अब टुक-टुक पे आ गए हैं, इलेक्ट्रॉनिक वाला ई रिक्शा जो है उसे टुक-टुक कहते हैं, तो उनके कहीं चार्जिंग पॉइंट नहीं है। वो गरीब आदमी है, उसके घर का बिल आता है, पहले टुक-टुक नहीं था सात सौ आठ सौ का, आज पाँच पाँच हज़ार रुपये के बिल आ रहे हैं। तो ये मेरी ये भी कोशिश रहेगी कि जो गरीब रिक्शा टुक-टुक वाले हैं उनके लिए जगह जगह नगर पालिका की तरफ से उनका चार्जिंग पॉइंट बनाया जाए, जिससे उन गरीबों की मदद हो सके। मेरी तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो मेरे जहन में, क्योंकि आप अचानक आए हैं और अचानक एक मुझसे सवाल करने लगे, तो मेरी एक लंबी फहरिस्त है जिससे कि मैं अपने अवाम को, अपने गरीब भाइयों को, बहनों को जो सुविधाएं दे सकता हूं, जो मुझसे हो सकती हैं नगर पालिका के चेयरमैन होने के नाते, अगर मैं जीत के आता हूं तो मैं उन सबको पूरा करने की कोशिश ज़रूर करूंगा।
आप अभी किसी पार्टी से शायद नहीं उतर रहे हैं, जो हमारी जानकारी है, अभी आप निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर जो है मैदान में हैं। क्या लगता है कि निर्दलीय आप जो है किसी पा, जो पार्टीज़ के जो कैंडिडेट हैं उन्हें चैलेंज दे पाएंगे?
देखिए, यहाँ जो भी अभी तक पिछले जो भी चेयरमैन रहे हों, तो वहाँ अभी तक यहाँ, क्योंकि आप पिछले चुनाव देख लीजिए, 2017 में बहुजन समाज पार्टी की हालत उत्तर प्रदेश में बहुत ख़राब थी और जो मौजूदा चेयरमैन है बहुजन समाज पार्टी से ही चुनाव लड़े थे, टिकट उसी के सिंबल पे, और चुनाव जीत गए। पूरी यूपी में चुनाव, आप बसपा की पोजीशन क्या थी, लेकिन वो चुनाव जीत गए। यहाँ चुनाव पार्टी बेस पे नहीं होता है, यहाँ चुनाव होता है कि आप खुद में कितने सक्षम हैं कि लोगों की समस्याएं दूर कराते हैं, या हमारा के किसी नेता का भी, चाहे वो कितने बड़ा नेता क्यों ना हो, वो एक माध्यम होता है अधिकारियों और जनता के बीच का। वो आप माध्यम अगर हैं और आप उसको अपनी बात अपने सलीके से अपने अधिकारी तो रखने, अपनी दिक्कतें दूर कराने की कोशिश करते हैं, वो दिक्कतें दूर कराने की आप में क्षमता है, तो वो आपको नेता मानती है और आपको चुन लेती है। बस इतनी सी बात है। जी।
जनता आप पर भी क्यों विश्वास करे, क्या एक वजह जो आप जो वादे कर रहे हैं उन्हें पूरा करें?
देखिए, जिन्होंने, मैंने क्योंकि उनका चुनाव लड़ाया था फ्रंट फ्रंट फुट आके, तो जिनको मैंने कहा था इनको वोट करिए, तो जिस मोहल्ले में भी गया मैं, या मेरे मोहल्ले अपने की बात करूं क्योंकि ये हमारा सबसे बड़ा मोहल्ला है नगर क्षेत्र का, तो अगर मैंने उनसे कहा किसी काम को उन्होंने काम नहीं किया, तो नगर पालिका का छोड़ के बाकी कोई प्रशासनिक मामला यहाँ से लेकर लखनऊ तक का क्यों ना रहा हो, मैंने उसकी मदद करने का काम किया। वो आप यकीन मानिएगा वो काम, क्योंकि मैं हमेशा हक के साथ खड़ा होता हूँ। अगर कहीं दिक्कत किसी को है तो मैं अगर सच्चाई के साथ, अगर वो सच बोल रहा है और मैंने उसकी मदद की होगी, उसकी मदद ज़रूर हुई है। लोगों का ऐसा मेरे ऊपर विश्वास था और है और ये कायम रहेगा, ये मेरी जिम्मेदारी है और इस विश्वास को मैं कायम रखूँगा, ये मैं आपसे भी वादा करता हूँ।